हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं rain industries की। क्विकली analysis देख लेते हैं, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो rain industries में आप देखोगे तो आज बहुत अच्छा अपवर्ड मोमेंटम देखने को मिला है और जो मोमेंटम अपवर्ड मोमेंटम हैगा वो कहीं ना कहीं आप देखें तो 11% की अपवर्ड मोमेंटम था ये। यहाँ पे जो अपन को सेलिंग देखने को मिली है फाइनली वो अपन को रही है यहाँ पे 166, 166 के आसपास सेलर सबसे ज़्यादा एक्टिव थे और स्टॉक को गिरा के 164 पे क्लोजिंग दी है। वहीं बायर्स की बात करें तो बायर्स अपन को सबसे ज़्यादा यहाँ पे मिले 150। तो साइकोलॉजिकल लेवल जो 150 का है वो सस्टेन होते हुए दिखा, उसी के ऊपर आप देखें तो बायर्स देखने को मिले हैं। तो यहाँ पे आप देखें कुछ दिन से स्टॉक साइडवेज था, और साइडवेज क्यों था? क्योंकि यहाँ पे आप देखें तो पूरा ये 150 का लेवल हैगा और मैंने हमेशा कहा है कि जब भी कोई साइकोलॉजिकल लेवल है तो उसके 5 पॉइंट आगे और 5 पॉइंट पहले हमेशा सेलर्स देंगे। ये पूरा सेलर्स का जोन था, इसलिए यहाँ पे स्टॉक निकल नहीं पा रहा था एक हफ्ते से। और यहाँ पे जब ऐसा ऐसा मोमेंटम होता है तो पैनिक हो जाता है, लोगों को लगता है कहीं फॉल ना कर जाए, तो वो अपना शेयर यहाँ पे बेचना शुरू कर देते हैं और उसी का फ़ायदा उठाते हैं फिर नेक्स्ट डे ऑपरेटर्स, और वो स्टॉक को खींच के ले जाते हैं। तो यहाँ पे स्टॉप लॉस हंटिंग हो चुकी है जितनी होनी थी, स्टॉक अब भागा है। तो अब ऊपर के जो लेवल्स रहेंगे आने वाले दिनों में वो देखिए कि बाय ट्यूसडे अगर स्टॉक सही चलता है, ऊपर की दिशा पकड़ता है, तो पहला target ऊपर की दिशा में अपना रहेगा यहाँ से 170, ये वाले लेवल्स के हर्डल देखने को मिलेंगे यहाँ पे, ये कुछ। और फिर इसके बाद अगर ये भी सस्टेन कर जाता है तो फिर ऊपर की ही दिशा में अपन को यहाँ से जो target रहेगा वो रहेगा 173 से 175 के ये वाले। और फिर ऊपर की दिशा में ही अपने चैनल के अंदर अंदर target आएंगे 180 के, जो कि ये हर्डल ले रहा है कहाँ पे, इस वाली कैंडल का। तो यहाँ पे आपके सामने ये कुछ टारगेट्स हैं 180 तक के, और धीरे धीरे ये अचीवेबल होंगे। भले ही स्टॉक तेज़ी से ना भागे तो मे बी आप पैनिक मत करिएगा, क्योंकि ट्यूसडे स्टॉक अगर तेज़ी से नहीं जाएगा तो साइडवेज ज़रूर हो सकता है या छोटा पुल बैक बनेगा, क्योंकि रिटर्न्स आज अच्छे निकल के आए हैं। तो यहाँ पे अगर सपोर्ट की बात करें, सपोर्ट कहाँ रहेंगे, तो पहला सपोर्ट आपका बनेगा 160। फर्दर 160 अगर नहीं रुक पाता है, अनस्टेबिलिटी ज़्यादा है, तो फिर नेक्स्ट सपोर्ट होगा अपना 157। 157 के बाद जो अपना और लास्ट सपोर्ट एक और रहेगा वो रहेगा 152। तो ये कुछ अपने सपोर्ट है नीचे की दिशा में कि स्टॉक अगर अनइवन होता है या फॉल करता है, कोई भी अनस्टेबिलिटी आती है मार्केट में, तो ये अपने सपोर्ट हैं। ऊपर की दिशा में ये सारे रेजिस्टेंस। तो यहाँ होपफुली अब आपको क्लियर हो रहा होगा कि स्टॉक कैसे जाने वाला है ऊपर। बस ये देखिए कि स्टॉक में बड़ी तेज़ी बहुत कम देखने को मिलती है, अदरवाइज स्टॉक स्लो मोमेंटम के साथ ही ऊपर जाता है। तो एनएफएल ये नहीं है कि दो दिन में आपका यहाँ पहुँच जाए, मे भी पहुँच सकता है, बट उतना तेज़, सॉरी एनएफएल बोल रहा हूँ, यहाँ पे rain industries ऐसा नहीं है कि दो दिन में यहाँ पे इतनी तेज़ी से भाग जाए। यहाँ पे थोड़ा स्लगिश मोमेंटम भी देखने को मिले, क्योंकि सडनली इतना रिटर्न अगर एकदम से निकाल देगा स्टॉक 12-13% तो कहीं ना कहीं पुल बैक्स भी रहते हैं और साइडवेज हो जाता है।
तो वहाँ थोड़ी समझदारी दिखानी होगी आपको। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस ज़रूर लगा लीजिए, क्योंकि नतीजों का दौर चल रहा है, मार्केटों को कोई भरोसा नहीं है। मार्केट को नतीजे पसंद आते हैं तो अच्छा चलेगा, नहीं आते हैं तो गिरता है। एच डी एफ सी के साथ आप देख लीजिए, मार्केट को नतीजे पसंद नहीं आए तो एच डी एफ सी कहाँ नीचे आ गया है। तो इसीलिए बोलता हूँ कि हमेशा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगा लीजिए जब भी नतीजों का दौर चलता हुआ नजर आए। तो होपफुली अब यहाँ सारी चीज़ें मैंने क्लियर कर दी होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.